आपको बहुत सौगत है अगर आपने मेरे चनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्ले सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करते ताकि मैं जो भी नहीं वीडियो बना हूँ उसको नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलती रहे जब हम आपको बताएंगे 125W HPMB लैंप के बारे में किसके कनेक्शन कैसे किये जाएं यह 125W की HPMB लैंप बलास्ट है चोक है 125W HPMB लैंप की और इसमें जो बल्ब लगा हुआ है यह भी 125W का लगेगा तो इस चोक के चार टर्मिनल होते हैं फ्रेंट्स इसमें दिखा देते हैं य यहां पे लिखा हुआ यहँ अधि यह कामन टर्मिनल लाइए 200W के लिए यह 220W के लिए 242W के लिए जो हमए कनेक्शन करेंगे यह 240 वाला यह जो टर्मिनल है इस पे करेंगे और यह जो कामन टर्मिनल है यहाँ से phase in करेंगे यहाँ पर हम अपने supply wire के phase को यहाँ पे connect करेंगे और यहाँ से supply wire का phase output होगा जो कि हमारे बल्ब में connect होगा अब मैं इसके दिखा देता हूँ आपको circuit diagram को यहां पर लिखा भी हुआ है फ्रेंट्स यह common हो गया यह 200 वोल्ट हो गया 220 वोल्ट हो गया 240 वोल्ट हो गया इसी के नीचे इन terminal पर लिखा हुआ है अब मैं इसको फ्रेंट्स यह देखिए आपके जो supply wire होगा एक phase होगा एक बीच मैं इसकी वीडियो के description में लिख दूंगा अगर आप अगर रगाते हैं तो ठीक हैं अगर नहीं लगाएंगे तब अभी यह आपका सर्किट कंप्लेट हो जाएगा और यह जलेगा मैं इसको भी कनेक्शन प्रेक्टिकली आपको करके दिखाऊंगा फिर से मैं एक बार बता देता हूं आपके जो सप्लाइव बार होगा उसमें एक फेज होगा एक न्यूटल होगा यह फेज यह न्यूटल है यहां से फेज जाएगा यहां पर होको जाएगा यहां पर सकते हैं इस तूर्मीला पर कनेक्ट अगा और फिर इसके बाद यहां से जोयाख से फे यहां यह बंब के एक टर्मिनल पर कनेक्ट हो जाएगा विजो डियुक्ष नेक्ट होगा अगर यह आप ना भी लगाएंगे इसको प्रेक्टिकली करके दिखाता हूं HP MB Lamp Balanced मतलब High Pressure Mercury Vapor Lamp होता है HP MB और इसी में जो होता है HP SV होता है वो High Pressure Sodium Vapor होता है HP SV High Pressure Sodium Vapor Lamp होता है यह हमने HP MB Lamp के connection बता है यानि कि High Pressure Mercury Vapor Lamp के बरे में तो मैं इसके आपको अब प्रेक्टिकली करके दिखा रहा हूँ फरेंट्स यहां पर देख सकते हैं यलो वायर face का है और ब्लू वायर neutral का है ये यलो वायर ये चोक के 240 वाले टर्मिनल पर चला गया है येलो वायर और यहां से common terminal से ग्रे वायर निकला है जो की face का है और यो ब्लू वायर है वे neutral का direct जा रहा है और यहां पर बॉच कर यहां पर एक blue wire connect हो जाएगा न्यूटल के लिए और gray wire face का connect हो गया है इस तरह से यहां देख सकते हैं हमारे जोग से common terminal से gray wire निकला ता वो face का हमारे जा रहा है बल में और न्यूटल वाला direct बल में जाके connect है इस तरह से यह दोनुतार connect हो